जोईंट पेंज आज मैं डाइटिशन परलिवी जसल आपको सुझाने वाली हूं कुछ ऐसे फूद्स के बारे में जो आपको जोईंट पेंज पर्टिकुलर्डी जो आर्थराइटिस के वज़ा से होती है उसको आप कम कर सके और विंटर्स को आप हसी खुशी और अच्छी हेल्थ के साथ बिता सके आपको स्क्रीन पर एक बेल बटन नजर आ रहा है आप उसे प्रेस कीजिए बिकॉस जब ही हम कोई हेल्थ टॉक या हेल्थ वीडियो अपलोड करेंगे तो आपको नोटिफिकेशन जाएगे और आप इस इन्फरमेशन से अपने जिंदगी को और बहतर बना सकेंगे तो हम बात करेंगे आर्थराइटस के कारण होने वाली जो पेन है उसको कैसे कम किया जा सकता है कैसे इन्फरमेशन को कम किया जा सकता है कुछ ऐसे foods हैं जो आपके शरीर में inflammation को बढ़ाते हैं यानि की सूजन को बढ़ाते हैं वो foods आपको avoid करने हैं जैसे की कोई भी fried और processed foods हैं वो आपकी शरीर में swelling को बढ़ाते हैं तो आप इने बिलकुल अपनी diet से निकाल दीजे इसके बाद ये भी देखा गया है कि जो dairy products हैं वो आपको नहीं शामिल करने हैं अपने diet में particularly in winters जैसे की milk है, पनीर है आप इसे ना लीजे लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि आपने protein नहीं लेना आप vegetarian sources से proteins ले सकते हैं जिससे की आपको inflammation में जादा बढ़ोतरी ना हो आप eggs ले सकते हैं, आप chicken ले सकते हैं जिससे की आपको protein में मिले और body में आपके inflammation भी ना हो इसके लावा friends ये भी देखा गया है कि अगर जादा salt आप अपनी diet में शामिल करते हैं तो भी आपको inflammation होती है तो आप moderate amount of salt का इस्तेमाल कीजिए कोशिश कीजिए कि आप low sodium salts बहुत सारे available है सेंधा नमक है, हिमालियन पिंक salt है आप ये अपने diet में शामिल करें इसके अलावा ये बहुत जरूरी है आपके लिए जानना अपने triggers को पहचाने कि किस चीज खाने से आपको ज़ादा inflammation होती है कौन सी चीज है जो आपको ज़ादा pains की तरफ ले जाती है तो आप उन चीजों को avoid करें नाउ, ये तो बात हुई उन foods के बारे में जिनको आपको diet में limit करना है लेकिन कौन सी चीजें आपको plentiful लेनी है जो कि आपको arthritis में जो inflammation है, pain है उसे दूर ले जाए सबसे पहले हम बात करेंगे omega 3, 6 fatty acids के बारे में अगर आप non-vegetarian है तो इस वेदर में आप fish लेजिए जिसमें आपको omega 3 fatty acids मिलते है लेकिन अगर आप vegetarian है तो आपके लिए walnuts बहुत अच्छी quantity में लेना फाइदे मन रहता है because इसमें omega 3 और 6 fatty acids अच्छी मात्रा में पाए जाते हैं इसके अलावा बहुत सारे seeds हैं जिसमें की healthy fats होते हैं जैसे की chia seeds हैं, flax seeds हैं यह सब चीजें आपको अपने diet में जरूर शामिल करने चाहिए at least 20 grams of seed mix आप अपने diet में हर रोज शामिल करें तक कि आपको inflammation ना हो इसके लावा ginger and garlic अधरक और लेसन का सेवन आपको inflammation से दूर ले जाता है which is very very important part of the management of arthritis pain इसके लावा जो green leafy vegetables हैं जैसे आप साग है, पालक है, चुलाई है इसका इस्तिमाल कीजिए लेकिन आपको ये भी ध्यान रखना है कि अगर आपका uric acid towards high range है तो आपको इसको विशेशक यसे पूछे बगार अपने diet में शामिल नहीं करना इसके अलावा broccoli is very good anti-inflammatory food broccoli को अपने diet में शामिल करें, zucchini ले, brightly colored fruits and vegetables लेने से आपकी जिंदगी में रंग तो आएगा ही लेकिन arthritis के कारण होने वाली जो pains है उसमें भी आपको relief मिलेगा Friends, अगर आप इस वीडियो को अपने friends के साल share करना चाहें, आप जरूर कीजिए और अगर आप comment box में अपना सुझाफ देते हैं, we'll be happy to answer all your queries This is dietitian Pallavi Chassal now signing off Until we meet again, stay blessed and live life more Live life more